दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। newsclick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh. इन दिनों CBI ED के छापों की बहार है। जिस पार्टी, खासकर विपक्ष की पार्टी के बारे में सुनिए वही इसका रोना रो रही है। सिर्फ एक ही पार्टी है जिसे इस बारे में कोई रोना नहीं है और वो सत्ताधारी दल है, यानी भारतीय जनता पार्टी। उसको CBI ED का कोई डर नहीं है। उसके नेताओं को, चाहे वो केंद्र के हों, चाहे क्षेत्र के हों, चाहे राज्य के हों, चाहे गांव के हों, चाहे कस्बे के हों। लेकिन विपक्ष की और जो पार्टियां हैं सब इस समय जनता से ज्यादा CBI ED से डर रही हैं। पहले पॉलिटिकल पार्टीज के जो नेता थे वो डरते थे जनता से कि कहीं इस बार उसको हरा न दे, उसने काम अच्छा नहीं किया है, या अगर कोई कमी रह गई है तो जनता से डर था। अभी लोग CBI ED से डर रहे हैं और अपोजिशन के साथ हर जगह है। मेरे दिमाग में एक बात आ रही है और मेरी तरह बहुतों के दिमाग में भी, कई लोग ऐसी बातें करते हैं, हम लोगों से भी सवाल करते हैं कि कल्पना कीजिए कि जिस स्पीड से CBI ED राजनीतिक लोगों पर जिस तरह की छापेमारी कर रही है ये एजेंसियां, अगर 2024 से पहले देश की ज्यादातर विपक्षी पार्टियों के ज्यादातर प्रमुख नेता अगर इसके दायरे में आ जाते हैं, घेरे में आ जाते हैं, मुकदमे उन पर चलने शुरू हो जाते हैं, उनकी बीच-बीच में गिरफ्तारियां भी होती रहती हैं, जैसा कई नेताओं की होती रही हैं। कुछ एक ऐसे हैं जो कन्विक्ट भी हुए हैं, लेकिन ज्यादातर कन्विक्ट नहीं हुए हैं। अब जैसे ED, ED का कन्विक्शन रेट, कन्विक्शन रेट का मतलब अगर उन पर जो आरोप हैं, जो छापे पड़े वगैरह वगैरह, उसके बाद जो कानूनी प्रक्रिया में जो नतीजे आए कि वो वाकई गलत साबित हुए या नहीं, वो 0.5% है। यानी उनके दोषी होने का जो परसेंटेज है वो 1% भी नहीं है। लेकिन आप कल्पना कीजिए कि अगर इनको इसी तरह से कानून के दायरे में लाकर परेशान किया जाता रहा तो 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले देश की बड़ी-बड़ी विपक्षी पार्टियों के नेता वो चुनाव में क्या करेंगे? चुनाव डरते हुए लड़ेंगे? चुनाव लड़ भी पाएंगे कि नहीं लड़ी, लड़ पाएंगे? कुछ लोग तो जेल में भी होंगे। Aam Aadmi Party से लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा, Rashtra janta dal से लेकर के किसी भी कांग्रेस पार्टी, सब ED और CBI के मारे हुए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सब बिल्कुल निर्दोष हैं, लेकिन भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि सिर्फ विपक्ष में ही दोष हो? अगर कानून की प्रक्रिया चल रही है तो कानून की प्रक्रिया में सत्ताधारी दल के नेताओं को छोड़कर सिर्फ विपक्षी नेता ही कैसे? ये जो एक तरह से चुनी हुई सेलेक्टिव, एक सेलेक्टिव जो टारगेटिंग है, क्या वो हमारी जनतांत्रिक व्यवस्था में कानून को सही ढंग से काम करने की इजाजत देता है? कैसे कानून की प्रक्रिया इसे मानी जाए, इसे न्यायिक प्रक्रिया कैसे मानी जाए कि पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ विपक्षी नेता ही इन एजेंसियों के निशाने पर हैं, बिल्कुल चुने हुए। अब अब जैसे उदाहरण के तौर पे, जैसे मैंने कहा कि दिल्ली में, बिहार में, झारखंड में और सेंटर में भी, यानी केंद्रीय जो नेता हैं बड़े, सबकी ये पीड़ा है। तो ये CBI ED के राजनीतिक दुरुपयोग का मामला जो बार-बार बड़ी शिद्दत के साथ उभर रहा है, उसमें Aam Aadmi Party के कुछ विधायकों ने, जब मैं आज बात कर रहा हूं तो आज साफ शब्दों में कहा कि उन्हें देश की एक बड़ी पार्टी के कुछ नेताओं के जरिए पार्टी छोड़ने के लिए कहा जा रहा है। अब ये बात तो उन्होंने कह दी, उन्होंने पार्टी का नाम भी ले लिया। मैं पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूं। क्यों नहीं ले रहा हूं? क्योंकि उन्होंने कोई एविडेंस नहीं दिया, उन्होंने सिर्फ पब्लिकली बयान दिया, उन्होंने कोई ये नहीं डिक्लेयर किया कि किस कि, कि, कि क्या सबूत उनके पास है। लेकिन उन्होंने कहा कि एक बड़ी पार्टी के नेता या बड़ी पार्टी के कुछ नेता इस तरह की बात कर रहे हैं। अब Manish sisodiya, Manish sisodiya ने तो बाकायदे ये कह दिया, उन्होंने तो पार्टी का भी नाम ले लिया और उन्होंने कहा कि उनके पास रिकॉर्डिंग भी है और रिकॉर्डिंग में कहा जा रहा है कि तू भाई पार्टी छोड़ दे, पार्टी छोड़ देगा तुमको मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा, और नहीं तो भाई तुम जानो। तुम जानो का मतलब CBI ED झेलो। साफ कहा गया कि CBI ED सब तुम्हारे यहां से हट जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, ऐसा Manish sisodiya का दावा है। अब वो किसी पार्टी के बारे में नाम लेकर कह रहे हैं, मैं नहीं ले रहा हूं क्योंकि उन्होंने अभी तक एविडेंस नहीं दिया है। पता नहीं एविडेंस कब तक के लिए उन्होंने छुपा रखा है, या उनका एविडेंस भी बहुत सारे उनके नेताओं की तरह या, या दूसरे अन्य विपक्षी नेताओं की तरह वो अनंत काल तक बिल्कुल उसका खुलासा ही कभी नहीं होगा, कौन जाने। इसलिए एक जर्नलिस्ट को नेता की भाषा में या नेता के आरोपों को हूबहू नहीं कहना चाहिए। इस तरह के आरोप लगाने वालों में आपके विधायक ही केवल नहीं है, बहुत सारे लोग हैं। अब आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो बिहार में राष्ट्रीय जनता दल और JDU की सरकार है। JDU और RJD की सरकार अभी हाल ही में बनी है। इस सरकार को पूरे बिहार विधानसभा में प्रचंड बहुमत है, एक सौ चौंसठ चौंसठ माना जाता है। पता नहीं आज विश्वास मत है, कितने वोट मिलेंगे मैं नहीं जानता, लेकिन नीतीश कुमार जी, Tejaswi yadav दोनों ने दावा किया था कि एक सौ चौंसठ के आसपास विधायकों का उनको समर्थन प्राप्त है। आज साबित भी हो जाएगा शाम तक। लेकिन विश्वास मत से पहले ही विशेष सत्र है विधानसभा का ये, उसके पहले ही छापेमारी शुरू। राष्ट्रीय जनता दल के कई विधायक, पूर्व एमएलसी, राज्यसभा के मेंबर और स्वयं deputy chief minister Tejaswi Yadav, इनसे संबंध बताए जा रहे, इनसे जुड़े बताए जा रहे ठिकानों पर छापेमारी हुई है। संभवतः अभी भी चल रही है। पटना, मधुबनी, कटिहार और गुड़गांव। अब गुड़गांव के एक निर्माणाधीन माल पर छापे मारने की बात आ रही है CBI के। अब कहा जा रहा है कि इस माल में नए उप मुख्यमंत्री और राजद नेता Tejaswi yadav के शेयर हैं। अब देखिए, एक तरफ छापे पड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ टीवीपुरम के जितने एंकर हैं, छापे की वजह और जो कथित विपक्षी नेताओं के कथित भ्रष्टाचार के तमाम मामले हैं, उनके सारे ब्यौरे भी देते चल रहे हैं। मानो उन्हें CBI या शासन की किसी अन्य एजेंसी या किसी राजनीतिक सत्ता से इन छापों के कारणों की सारी जानकारी पहले ही दे दी गई हो। माने CBI की कोई प्रेस ब्रीफिंग नहीं हुई, लेकिन सारी की सारी डिटेल छापेमारी की प्रक्रिया के दौरान ही उनको मिल रही है कि किसका किसमें शेयर है, क्या है। AajKiBaat के हमारे एपिसोड के लिए इससे मिलता जुलता एक ताजा तरीन वाकया और मिला है दोस्तों, और ये है महाराष्ट्र विधानसभा से जुड़ा। वहां मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के शिवसेना गुट के कुछ विधायकों और विपक्षी विधायकों के बीच में, विपक्षी का मतलब जो पहले सत्ताधारी थे, जो अब विपक्ष में बैठने लगे हैं, एनसीपी है, शिवसेना है, कांग्रेस है, उसमें ज्यादातर मुखर जो इस समय हैं वो एनसीपी के बताए जाते हैं। तो इन विपक्षी विधायकों के बीच आज सुबह जमकर भिड़ंत हुई है।
जमकर। क्या भाई, अब तो 50 खोखे एकदम ओके, इस तरह की नारेबाजी हुई। अब ये नारेबाजी का क्या मतलब है मैं नहीं समझ पाया, लेकिन जरूर इसके पीछे कुछ होगा। जैसे इस तरह के जो नारे लगे और इससे नाराज होकर शिंदे गुट के विधायक जो हैं वो वाकई गुस्से में आ गए। अब दोनों गुटों में काफी महाराष्ट्र की जनता के बारे में, समाज के बारे में, व्यवस्था के बारे में बात करनी चाहिए, तो इसमें भिड़ गए। क्यों भिड़ गए? क्योंकि वो आरोप लगा रहे हैं कि साहब आपकी सरकार तो ED ने बनवाई है, CBI ने बनवाई है। बहुत सारे ऐसे एक्चुअली विधायक, हुआ क्या था, बहुत सारे ऐसे विधायक जो शिवसेना के थे, जो गुवाहाटी चले गए थे होटल में, उनके बारे में ये था कि इन पर CBI के या ED के पहले से ही मामले चल रहे थे या इनको नोटिस थमाया गया था, बुलाया भी गया था कईयों को। तो ऐसा आरोप है कि भाई उससे बचने के लिए उन्होंने जो दूसरा ग्रुप सामने आया, जो भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर सरकार बनाना चाहता था, उसके साथ मिलकर उन्होंने बगावत कर दी अपनी पार्टी से। तो इसीलिए आज जब सरकार उनकी है तो जो विपक्ष है वो उनको कह रहा है कि ये तो ED की सरकार है, ये तो CBI की सरकार है। ये जो मसले हैं ये भारत में इस प्रकार के कभी नहीं हुए थे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ED का, CBI का दुरुपयोग पहले की सरकारें नहीं करती थीं, बिल्कुल करती थीं, लेकिन आज की तरह, आज की तरह जो एक क्लाइमेक्स पर जैसे लगता है कि पूरा का पूरा ये मामला पहुंच गया है। राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता और राज्यसभा के सांसद मनोज झा ने आज साफ शब्दों में कहा कि CBI भाजपा का संगठन बन गई है, भाजपा स्क्रिप्ट लिखती है और एजेंसी उस पर काम करती है। अब ये उनका बयान है, लेकिन हमारा कहना है कि CBI की छापेमारी के पीछे जो मूल कारण बताया गया है कि लालू प्रसाद यादव के रेल मंत्री के कार्यकाल के दौर में नौकरी देने के नाम पर कथित भ्रष्टाचार हुआ था। अब उसकी खोज पड़ताल की जा रही है। सवाल इस बात का है कि लालू यादव 2004 से 2009 के दौरान रेल मंत्री थे, यानी तब से 12-14 साल बीत चुके हैं, पर CBI ने इस मामले में छापेमारी और गिरफ्तारी का सिलसिला हाल ही में शुरू किया। जुलाई महीने में राष्ट्रीय जनता दल से जुड़े कुछ लोगों की गिरफ्तारी भी हुई, दो लोगों की संभवतः। फिर 24 अगस्त को आज 24 जगहों पर छापेमारी की खबर आई है। अब यह भी बताया गया है कि Tejaswi yadav जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, उनका कोई मॉल है गुड़गांव में, अब कोई नहीं जानता। अब वो बताया जा रहा है कि वो भी कहीं से मिला हुआ है उनको नौकरी देने के नाम पर, ऐसा भी कोई टेलीविजन चैनल बता रहा है। तो भाई जब इतने दिनों से मालूम था CBI को, तो क्या वो विश्वास मत का ही इंतजार कर रही थी?
या कोई राजनीतिक आदेश पाने का इंतजार कर रही थी सीबीआई? 12-14 साल बहुत होता है, अब तक क्या हुआ, अब तक क्यों नहीं किया? ऐसे में सवाल उठता है, क्या सीबीआई की छापेमारी की तारीख एक प्रशासनिक व्यवस्था या प्रक्रिया की बजाय राजनीतिक योजना के तहत तय की गई? क्या इस छापेमारी के पीछे शुद्ध राजनीतिक कारण है, विश्वास मत को प्रभावित करना? पर मुझे यह बात नहीं समझ में आई, मैं इतने सालों से पार्लियामेंट कर, कवर करता रहा हूं, विधानसभाएं कवर करता रहा हूं, कि विश्वास मत को प्रभावित करने का क्या मतलब है इसमें? आखिर ऐसी क्या राजनीतिक नादानी क्यों कोई इतनी ताकतवर सत्ता करेगी, जब उसको मालूम है कि बिहार विधानसभा की जो मौजूदा संरचना में दलगत स्थिति है वो सरकार के पक्ष में है। तो अगर देखें तो सीबीआई या ED किसी की भी छापेमारी हो, नीतीश और तेजस्वी की सरकार के विश्वास मत को विफल करना फिलहाल तब तक नामुमकिन है जब तक JDU और RJD एक साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं। भाई विश्वास तो तभी हिले, हिलेगा या कमजोर पड़ेगा <laughs> सरकार में जब JDU और RJD अलग अलग हो जाएं, लेकिन एक साथ अगर हैं तो यह संभव नहीं है। शुरू में लगा कि भाजपा के विधायक के रूप में जीते, आज की बात मैं कर रहा हूं, शुरू में ऐसा लगता था, जो जो देखने में हमने मैं देख रहा था लाइव, कि शुरू में ऐसा लगा कि जरूर कोई पेंच पैदा हो गया है। क्यों? क्योंकि स्पीकर साहब जो विजय कुमार सिन्हा जी थे, जो कुछ ही देर पहले इस्तीफा दे चुके हैं, ऐसा लगा कि कोई पेंच फंसा देंगे और विश्वास मत रोक देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि विधानसभा की कार्यसूची सदन नेता यानी मुख्यमंत्री और सदन के सचिव संयुक्त रूप से तय करते हैं और वो कार्यसूची तय हो चुकी थी। ऐसे में विधानसभा के जो अध्यक्ष थे भारतीय जनता पार्टी के, वो विधायक रहे हैं, अंततः उनको अपने 21 मिनट के भाषण के बाद इस्तीफा देना पड़ा। उसके बाद JDU RJD की सरकार यानी नीतीश तेजस्वी सरकार के पास के सामने रास्ता बिल्कुल साफ हो गया। तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ आज का दिन ही छापेमारी के लिए चुनना, इसका क्या मतलब? देखिए, विधानसभा में 243 सदस्य हैं, जिसमें दो सदस्य, दो, दो, दो जो सीट है वो खाली है, 241 हुए। भारतीय जनता पार्टी के पास छिहत्तर सदस्य हैं, RJD के पास उन्यासी हैं, JDU के पास 45 हैं, सीपीआई एमएल के पास 12 विधायक हैं, कांग्रेस के पास 19 विधायक हैं, सीपीएम और सीपीआई के पास दो दो विधायक हैं।
लेफ्ट पार्टियां सरकार में शामिल नहीं हैं, लेकिन सरकार को बाहर से समर्थन दे रही हैं। ऐसी स्थिति में अब एमआईएम, मैं भूल गया था उनका नाम, एमआईएम के पास भी एक विधायक है और हम पार्टी जो मांझी साहब की पार्टी है, जीतन राम मांझी, उसके पास भी चार मेंबर हैं। ये सारे के सारे लोग नीतीश गठबंधन के पास हैं। तो बिहार में, मतलब देश में भारतीय जनता पार्टी देश के पैमाने पर चाहे जितनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी हो, उसके नेता चाहे जितने महाबली हों, लेकिन आज की तारीख में बिहार में भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल अकेले पड़ी हुई है। छिहत्तर के छिहत्तर उसके जो विधायक हैं उसमें कोई पार्टी जुड़ने को तैयार नहीं है। तो ऐसी स्थिति में एक प्रश्न उठता है कि एक ताकतवर सरकार, इलेक्टेड गवर्नमेंट अगर विश्वास मत प्राप्त कर रही है तो उसको विश्वास मत के दिन ही उसके घटक को, उसके नेताओं को हतोत्साहित करने या इस तरह से उनकी राजनीतिक विजय पर या उनको विश्वास मत हासिल करने की उनकी खुशी पर आखिर ये ठंडा पानी डालने का क्या मकसद है? इसकी, इसका, इसका अर्थ क्या है? भाई आप कल कर सकते थे, आप चार दिन पहले करा सकते थे। तो ये, ये मैं समझता हूं कि CBI का जो तारीख तय करने का फैसला है आज का, वो कहीं ना कहीं राजनीतिक प्रशासनिक रूप से आ, कहीं ना कहीं सवाल खड़ा करता है कि इसके पीछे मकसद क्या था। और अगर कोई राजनीतिक मकसद था, अगर कोई योजना इसके पीछे थी, तो उसका विफल होना, उसका नाकाम होना अवश्यंभावी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास न तो अपने बल पर बहुमत है और न तो वो स्प्लिट करा सकती है कहीं से फिलहाल। तो आज मुझे ये कहना था कि CBI और ED का इस्तेमाल अगर सिर्फ विपक्षी दलों पर होगा, सिर्फ विपक्षी नेताओं पर होगा, मैं उनके किसी गलत काम का को जायज मैं नहीं ठहरा रहा हूं। जरूर कार्रवाई होनी चाहिए अगर किसी ने गलत किया है तो, लेकिन ऐसा कैसे होगा कि सिर्फ और सिर्फ विपक्ष के लोग ही गलत कर रहे होंगे और सब कुछ सत्ताधारी दल का सब कुछ साफ सुथरा होगा? असल सवाल आज के कॉन्टेक्स्ट में दोस्तों यही है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।